यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पर डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है जो कि आप लोगों के सामने है। और दूसरा जो कंफर्मेशन है देख सकते हो, एक दो तीन चार पाँच, आप लोग देख सकते हैं प्रीवियस जो लो है यहाँ पर कभी भी finnifty के अंदर ब्रेकडाउन किया है, बिल्कुल भी नहीं किया है। तो आप लोग यहाँ पर finnifty के अंदर ज़्यादा सेल साइड के तरफ यानी कि पुट साइड के तरफ क्यों भागते हो? एग्जाम्पल आप लोगों के सामने है। अगर आप लोग यहाँ पर पैटर्न बेस के ऊपर देखोगे तो देख सकते हो यहाँ पर डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है और कैंडल स्टिक पैटर्न के बेस पर देखोगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कितना स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है, आप लोग देख सकते हो। तो आप लोग ज़्यादा पुट साइड के तरफ क्यों भागते हो? सेल साइड के तरफ यानी कि पुट साइड के तरफ आप लोग कब एग्रेसिव जा सकते हो? वो जा सकते हो इस लेवल के नीचे जो कि लेवल है उन्नीस हज़ार आठ सौ उन्नीस का। जब तक इस लेवल के नीचे एक दिन का कैंडल नहीं सस्टेन कर जाती है तब तक आप लोगों को यहाँ पर finnifty के अंदर एग्रेसिव सेल साइड के तरफ नहीं जाना है, यानी कि पुट साइड के तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना है। यहाँ पर एक ही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है, बाय ऑन डिप्स। डिप का मतलब क्या है, जब आप लोगों को एक हर्डल सपोर्ट के पास मिलती है finnifty और जहां पर आप लोगों को बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, वहां पर आप लोग सेफ कॉल बाय करें, लेकिन ज़्यादा पुट साइड के तरफ आप लोग नहीं जाए। अब चलो देख लेते हैं एक्सपायरी से एक दिन पहले यानी कि सोमवार के दिन finnifty के अंदर कैसा कामकाज रह सकती है, गैप अप पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन पर एंट्री कैसे लेना है, फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है, कहां पर कॉल बाय करना है, कहां पर पुट बाय करना है और कहां पर ट्रेड को अवॉइड करना है, जानने के लिए वीडियो में आप लोग एंड तक बने रहें। अगर आप लोगों को वीडियो इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब चलो अब हम चलते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर। अब आप लोग देख सकते हैं हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब जो finnifty के अंदर जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है बीस हज़ार पाँच सौ बावन का। अब यहाँ पर क्या कंडीशन होंगी बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। मान लो कि अगर सोमवार के दिन finnifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर आप लोगों को कॉल की एंट्री कैसे लेना है, पहला कंडीशन को ध्यान से सुन लें। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हो।
और सिर्फ यहाँ पर 70 पॉइंट टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 30 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देगी, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और 70 पॉइंट टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं। अब मान लो कि अगर सोमवार के दिन फिननिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर आप लोगों को क्या करना चाहिए, अगर यहाँ पर फ्लैट खुलती है और फ्लैट खुलने के बाद जब यहाँ पर दो घंटा इस तरीके से कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर रेंज बना देती है तो उसके हाई को और लो को दोनों को मार्क कर लें। जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं, या फिर इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देगी तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं। ये दोनों ही कंडीशन में आप लोग 50 पॉइंट टारगेट के लिए इजीली जा सकते हैं। अब मान लो कि अगर सोमवार के दिन finnifty इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 20,400 का, अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, तो बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब तो आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और 50 टू 100 पॉइंट टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन भी यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। गैप डाउन खुलने के बाद जो पहला पाँच मिनट का कैंडल होगा यानी कि बियरिश कैंडल होगा, नेक्स्ट कैंडल जब इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देगी और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देगी, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और सिर्फ आप लोग यहाँ पर 50 पॉइंट टारगेट के लिए इजीली जा सकते हैं। ध्यान में रखना, अगर सोमवार के दिन finnifty यहाँ पर फ्लैट खुलती है और यहाँ पर कंसोलिडेट करने के बाद जब यहाँ पर एक बॉक्स पैटर्न बनाती है, जैसा कि मैंने आप लोगों को यहाँ पर कहा, जो इस बॉक्स पैटर्न को ब्रेकआउट करेगी या फिर ब्रेकडाउन करेगी, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल या पुट बाय कर सकते हैं। अगर यहाँ पर रेंज बना करके पूरा दिन कामकाज करती है finnifty, तो यहाँ पर आप लोग कॉलर पुट के चक्कर में ना पड़े, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम डीके हो सकता है, तो यहाँ पर आप लोग लॉस से बचे। तो आशा करता हूँ finnifty की सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।